सिवान Railway Station पर मिला विस्फोटक, मच गया हड़कंप। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं A1NEWS Bihar. Railway station checking के दौरान एक विस्फोटक पदार्थ मिल गया, जिससे पूरा प्रशासनिक व्यवस्था हिल उठा। सारे अधिकारी चौंक गए। ट्रेन जैसे ही आकर सिवान के प्लेटफॉर्म पर रुकी, प्रशासन के लोग इसकी जांच किया तो झोले के अंदर एक विस्फोटक पदार्थ मिल गया। जी हां, दरअसल बता दें कि सिवान जंक्शन पर बुधवार की सुबह ग्वालियर बरौनी एक्सप्रेस से विस्फोटक मिलने से हड़कंप मच गया। शराब की जांच कर रही जीआरपी की ट्रेन से संदिग्ध सामान मिला, जिसे कब्जे में लेकर जीआरपी हवलदार थाना चला गया। थाने में पता चला कि झोले में रखा संदिग्ध सामान विस्फोटक है, जिसके बाद आनन फानन में जीआरपी ने बम निरोधक टीम को सूचना दी। अब सूचना के बाद बुधवार की देर शाम टीम जांच करने पहुंची। जांच में पता चला कि संदिग्ध सामान पटाखा बनाने का सामान है। मामले में जीआरपी प्रभारी ने बताया कि बुधवार की सुबह जीआरपी के हवलदार साबिर मियां ट्रेन में शराब की जांच कर रहे थे। इसी दौरान बोगी के अंदर कुछ झोलों में विस्फोटक पदार्थ मिला। हवलदार को उस समय पता नहीं चला कि ये क्या है। वे थाने लेकर आराम से घर चले गए। इसके बाद जब जीआरपी कुछ पुलिसकर्मियों के झोले का सामान देखा तो पता चला कि झोले में विस्फोटक पदार्थ है, जिसके बाद पटना में बम निरोधक टीम को सूचना दी गई। इधर रेल एडीजी के निर्देश पर बम निरोधक टीम रेलवे जंक्शन पर पहुंची। जीआरपी कार्यालय में ही विस्फोटक पदार्थ को रखा गया था। टीम सावधानी के साथ विस्फोटक पदार्थ को सुरक्षित तरीके से लेकर डिफ्यूज करने के लिए ले गई। इस दौरान जीआरपी कार्यालय और आसपास के परिषद को खाली करा दिया गया था। बता दें कि विस्फोटक पदार्थ मिलने की सूचना पर दूर दूर तक पहुंच गई थी अधिकारी और लोगों में पूरा हड़कंप मच गया था। बम निरोधक दस्ता की टीम के शशि कुमार ने जंक्शन पर बने जीआरपी कार्यालय में प्रवेश किया और विस्फोटक पदार्थ को किसी तरीके से दो तीन डिब्बों में लेकर बाहर निकले, जिसके बाद कार्यालय में मौजूद लोगों ने राहत की सांस ली। जांच के बाद निरोधक टीम सुरक्षा के साथ विस्फोटक अपने साथ लेकर चली गई। जीआरपी प्रभारी सुधीर कुमार ने बताया कि जांच के बाद ही पता चलेगा कि जब्त सामान विस्फोटक था या कुछ और। सवाल ये भी उठ रहा है कि आखिर इन विस्फोटक पदार्थ को ट्रेन के अंदर किसने रखा और कहां जाने वाला था, इसकी भी खुलासा अभी तक नहीं हो पाई है। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है, comment बॉक्स में जरूर बताएं।